असलाम लेकुम और रिव्यू स्पीकर में खुशाम दीद मेरा ना अमीर है और दोस्तों हमारे पास आज चैनल पे एक ऐसा ब्रैंड आया है जो मेरे फिविट ब्रैंड में से एक है और आप में से जो लोग हमारे चैनल फॉलो करते हैं और जन्होंने हमारे डेस्ट सेट अप टूर्स और स्टूडियो टूर्स देखे हैं उन्हें पता होगा कि हमारे स्टूडियो में सारे माउस लॉजिटेक के हैं और इतफाग से बहुत अच्छे टाइम पर आया है क्योंकि मैं अपने PS5 के लिए एक हैडसेट डूंड ही रहा था तो हमारी आज की वीडियो में हम करेंगे इसे अन्बॉक्स और फिर इसके सारे फीचर्स पर बात करेंगे तो लॉजिटेक G435 की इस वक्त ओफिचल रीटेल प्राइस 25,800 रुपए है लेकिन इस पर 1000 रुपए का डिसकाउंट भी है आप इसे लॉजिटेक के ओफिचल स्टोर पे दराज से ले सकते हैं और ओफिचल स्टोर से जो लेने के सबसे बड़ा फायदा है वो है कि आपको इसके साथ ओफिचल कंपनी का सपोर्ट और वारंटी मिलती है और यह हैड़सेट ब्लू एंड रैजबरी कलर में भी अविलिबल है इनके साथ तोड़े शौकीन मूट में है फॉक्स के पैक पे इसके कुछ मेंन फीचर्स मेंशन है अब यह अन्बॉक्स ने एक्स्पिएंस बहुत ही सिंपल होने वाला है साथ में एक यूजर मैन्यूल है और इस चोटे वाले बॉक्स पे कुछ सेट अप इंस्ट्रक्शन है और अब आते हैं हमारे इस हेड़सेट पे तो दोस्तों इस Logitech G435 की जो सबसे पहली चीज़ मैंने नोटिस की वो यह है कि यह बहुत ही लाइट है इसका वज़न सिर्फ 165 ग्राम्स है और यह चीज़ ऐसे गेमिंग हेडसेट में बहुत ही मैटर करती है क्योंकि इन्हें हंटों पहन के रखना पड़ता है और वेट कम हो तो फटी या थकावट कम होती है हेडसेट की बिल्ड पूरी ही प्लास्टिक की है और इस ब्लैक और नियोन कलर वे में ये केबल्स और बटन्स नियोन यलो कलर के हैं यहाँ उपर वाली तरफ फैब्रिक की एक लेयर दी गई है यहाँ पैडिंग काफी पतली है लेगन इस्टिल फांड इस हेडसेट तो भी कमफ़टबल तो एर पूरे हेडसेट की फिनिश मैट है और कुछ एरियाज में हाई ग्लॉस फिनिश भी दी गई है और यहाँ साइ पर हेडसेट के माइक्रोफोन भी दिये गए है इस हैडसेट में कोई रेट्रैक्टिबल या भार निकलने वाले माइक नहीं है जबकि नीचे वाली तरफ यह टाइप सी पोर्ट है चार्जिंग के लिए अब इस हैडसेट के कप्स काफी सॉफ्ट लगे मुझे I don't know memory foam है क् बड़ी सॉफ्ट किसम की फील है पैन के भी बड़े comfortable महसूस होते हैं और इनके कप्स की जो length है वो भी आप अपने head के हिसाब से adjust कर सकते हैं तो थोड़ा adjust करके यह बिलकुल आपके कानों पे बहुती comfortably आ जाते हैं और अब आज जाओ थोड़े technical specs पर तो Logitech G4 35 के अंदर 40 millimeter के बड़े drivers दिए गए हैं जो के basically bass को थोड़ा ज्यादा बहतर कर देते हैं अब आप इस headset पे music सुन जरूर सकते हैं I mean quality काफी decent है लेकिन इनका main मकसद music सुनना नहीं है यह gaming के लिए design है इनकी range 10 meters है जो के 33 foot के आसपास बनती है और Logitech यहां 18 गंटे की battery life claim कर रहे हैं फिर चलाने के लिए आपके पस दो options हैं एक तो है Bluetooth जिनसे आप बजरिया Bluetooth इन्हें अपने computer, phone या tablet के साथ connect कर सकते हैं लिए एक और भी option दिया गया है और वो है light speed और यह light speed basically Logitech की अपनी technology है low latency और reliable performance के लिए low latency खास तोर पे gamers के लिए बहुत ही जादा important होती है क्योंकि स्क्री थोड़ी सी delay के साथ आ रही हो तो फिर सारा मज़ा करकरा हो जाता है और यह light speed वाला method खास तोरे पर आपको अपने consoles के लिए चाहेगा तो PS5 के साथ यह directly Bluetooth से नहीं connect होते है इनको इस dongle के साथ यूज़ किया जाता है लेकिन Bluetooth और light speed के साथ यह headset आपके तकरीबन सारे devices के तो मैंने तो इन्हें बहुती thoroughly enjoy किया gaming करते हुए मैं कोई serious gamer तो नहीं हूँ लेकिन as a casual gamer इनने basically मेरे सारे boxes को check किया है क्योंकि मैं fast-paced first-person shooters ज्यादा खेलता हूँ और मुझे तो कोई latency का as such issue मैसूस ही नहीं वा और यह volume और sound quality भी अच्छी थी max volume पे भी मेरे लिए sound बहुत quality मुझे ठीक लगी और तीसरी चीज़ है microphones अब normally मैंने जो जादा तर headsets देखे हैं उन में या तो retractable होते हैं या वो mic नीचे गिरने वाला होता है जो आपके face के सामने आ जाता है तो मैं तो मैं थोड़ा सा concern था शुरू में कि पता नहीं इसकी sound quality कैसी होगी लेकिन जैसे कि आपको पहले बताया इस headset में beam forming technology दी गई है मैंने अपने PS5 पे इस microphone को test out किया मुझे इन mics की आवाज काफी clear मैसूस हुई आप खुद भी इसकी आवाज यहां सुन सकते हैं और decide कर सकते हैं कि आपको इसका sound कैसा लग रहा है मुझे नहीं लगता कि आपको यहां पर mic से कोई issues होंगे जहां तक बात बैटरी लाइफ की तो normally brands हमेशा best case scenario बता रहे होते हैं तो अगर हम 18 गंटे ना भी मानें और 15-16 गंटे मान लें तो भी एक casual या even semi-serious gamer के 3-4-5 gaming sessions तो एक बैटरी पे आराम से निकल जाएंगे और फिर आप gaming करने के फॉरण बाद इने ऐसी जगा पर रखें जा फॉरण से चार्ज कर लिया थोड़ी दिर चार्ज कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा तो कोई issue नहीं है और finally मैं बात करना चाहता हूँ comfort पे तो मैंने इन से डेर से दो गंटे के तकर दो सेशन दूँ या तोड़ा adjust करूं तो I was happy with that. इस headset के cups काफी soft है, although मैं यह prefer करता अगर इनके अंदर speakers को बिलकुली खुला रहा रखा जाते हैं, यहां भी कोई fabric की covering होती, तो बैतर होता, लेकिन इस चीज़ का भी मेरे overall comfort में कोई as such effect नहीं था. और दोस्तों, अब मैं यहां हमारी review speaker community के जो gamers हैं, उनकी राय जानना चाता हूँ कि आप लोगों को यह Logitech G435 कैसे लगे, अगर आपने इन्हें use किया है, तो अपना feedback भी नीचे comments में छोड़ सकते हैं, and once again, याद रखें कि इन्हें आप Logitech के official दराज store से pick कर सकते हैं, links description में आपको मिल जाएंगी, चैनल प जाद नी हो